Hi friends, welcome back to my YouTube channel Shakti Pharma. दोस्तों आज हम डिस्कस करने वाले हैं फार्माकोलॉजी के most important M C Q on diuretics with explanation. दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। चलिए दोस्तों अब हम डिस्कस करते हैं top ten M C Q on diuretics. Question number one, an example of highly efficacious diuretic is? Option A furosemide, option B chlorothiazide, option C spironolactone and option D acetazolamide. तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यानी फ्यूरोसीमाइड। तो दोस्तों फ्यूरोसीमाइड क्या है? फ्यूरोसीमाइड लूप डाययूरेटिक्स होता है। चलिए ऑप्शन बी देखते हैं, क्लोरथायाजाइड। तो दोस्तों क्लोरथायाजाइड में जैसे कि नाम से ही पता लगता है ये थायाजाइड डाययूरेटिक्स है। चलिए ऑप्शन सी देखते हैं, स्पाइरोनोलैक्टोन। तो दोस्तों स्पाइरोनोलैक्टोन पोटेशियम स्पारिंग डाययूरेटिक्स होता है जो कि एल्डोस्टेरोन एंटागोनिस्ट होता है। चलिए ऑप्शन डी देखते हैं, एसीटाजोलामाइड। तो दोस्तों एसीटाजोलामाइड कार्बोनिक एनहाइड्रेज इनहिबिटर्स होता है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Question number two, potassium sparing diuretics is? Option A amiloride, option B triamterene, option C spironolactone and option D all of the above. तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी यानी ऑल ऑफ the above. चलिए दोस्तों ऑप्शन देखते हैं। तो ऑप्शन हमारे एम्लोराइड और ट्राईएम्टेरिन, एम्लोराइड एंड ट्राईएम्टेरिन ये हमारे क्या है? ये डायरेक्टली एक्टिंग डाययूरेटिक्स हैं, यानी ये directly acting directly acting diuretics हैं। ओके, एम्लोराइड ट्राईएम्टेरिन ये डायरेक्टली एक्टिंग डाययूरेटिक्स है और स्पाइरोनोलैक्टोन आपको पता ही है ये एल्डोस्टेरोन एंटागोनिस्ट है। ओके, स्पाइरोनोलैक्टोन क्या है? Aldosterone antagonist. Okay, चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Question number three, aldosterone antagonist is? Option A aspirin, option B mannitol, option C spironolactone and option D furosemide. तो दोस्तों जैसे कि अभी आपको मैंने बताया था एल्डोस्टेरोन एंटागोनिस्ट क्या हो गया, तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन Correct answer है हमारा ऑप्शन सी यानी स्पाइरोनोलैक्टोन। चलिए अब ऑप्शन देखते हैं दोस्तों। एस्प्रिन आपको पता ही है, इसको ए एस ए भी कहते हैं, यानी एसिटिक सैलिसाइलिक एसिड, यानी सैलिसाइलेट डेरिवेटिव होता है ये। और ऑप्शन बी मैनिटॉल, मैनिटॉल भी आपको पता है दोस्तों, मैनिटॉल ऑस्मोटिक डाययूरेटिक्स कैटेगरी में आता है। और फ्रूसीमाइड तो आपको पता ही है, अभी बताया था क्या है फ्रूसीमाइड, लूप डाययूरेटिक्स। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Question number four, diuretics are used to increase. Option A urine formation, option B urine excretion, option C heart rate and option D acid release. हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यानी यूरिन फॉर्मेशन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Question number five, an example of osmotic diuretic is. तो option A mannitol, option B urea, option C isosorbide and option D all of the above. तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी यानी all of the above. Okay, यानी ये हमारे तीनों ही क्या हैं दोस्तों, ऑस्मोटिक डाययूरेटिक्स हैं। अब इसको याद करने का तरीका मैं बताता हूँ दोस्तों आपको एक ट्रिक, इसको आप याद करिए एक सेंटेंस के माध्यम से। सेंटेंस क्या रहेगा हमारा, I am urea, I am urea. Okay दोस्तों, I am urea ये याद रखिए, I am urea यानी ऑस्मोटिक डाययूरेटिक्स क्या है, I am urea. I for isosorbide, M for mannitol और यूरिया, तो यूरिया आपको पता ही है। ओके, चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Question number six, diuretics are used to treat. Option A hypertension, option B food and drug poisoning, option C oedema and option D all of the above. हमारा करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन डी यानी ऑल ऑफ the above. तो दोस्तों diuretics, hypertension, food and drug poisoning and oedema, इन तीनों को ही ट्रीट करने में काम आते हैं। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
Question number seven, which diuretics is used to treat acute glaucoma? Option A mannitol, option B acetazolamide, option C spironolactone and option D all of the above. तो दोस्तों हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यानी मैनिटॉल। ओके, करेक्ट आंसर हो गया हमारा मैनिटॉल। दोस्तों एसिटाजोलामाइड और स्पाइरोनोलैक्टोन के बारे में मैं आपको बता ही चुका हूँ, फिर भी दोस्तों आप स्पाइरोनोलैक्टोन के बारे में बताइए मुझे कमेंट करके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अब। Question number eight, food and drug poisoning treated with? Option A furosemide, option B acetazolamide, option C spironolactone and option D all of the above. तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यानी फ्यूरोसीमाइड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Question number nine, side effect likely occurs with thiazide diuretics is? Option A hyperuricemia, option B hypokalemia, option C hyperglycemia and option D all of the above. तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी यानी ऑल ऑफ the above. चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Question number ten, side effect like ototoxicity and hepatotoxicity occurs with? Option A ethacrynic acid, option B flumi flumethiazide, option C amiloride and option D acetazolamide. तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यानी इथाक्राइनिक एसिड। दोस्तों अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आया हो तो please like, share and subscribe ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए। दोस्तों आपके एक कमेंट से हमें मोटिवेशन मिलता है और हम नेक्स्ट वीडियो बनाने के लिए प्रेरित होते हैं। तो प्लीज़ दोस्तों लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching.